मुझे नौकरी की सख्त जरूरत थी। गुड़गांव सेक्टर 40 में एक बहुत बड़े आदमी का घर में मैं बाई का काम करने लगी। मालिक और मालकिन दोनों नौकरी करते थे। उनकी एक खूबसूरत बेटी थी जो एमबीए कर रही थी। एक दिन घर में कोई एनएचआई था। मैंने देखा मालिक अपने हथियार की मालिश कर रहे हैं। उनका थन बहुत ही काला और मोटा था। मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। वो ज्यादा ही जोश से भरा हुआ था। अंकल ने मेरी ओर देखा और अपना थन धोती में छुपा लिया। मैं अपना काम खत्म करके घर आ गई। मैं सारी रात सो एनएचआई पाई क्योंकि इतना बड़ा थन मैंने आज तक एनएचआई देखा था। जब अगले दिन सुबह मैं काम होए गई तो अंकल ने मुझे मालिश करने को बोला। जब मैं मालिश कर रही थी
तो अंकल ने मुझे अपने बारे में बताया। जब वो जवान थे तो पांच बार सर्विस किया करते थे। जब मैं झुकर उनके पैरों की मालिश कर रही थी तो मेरे आम दिख रहे थे। अंकल उनका फुल न्याल रहे द ये सब देखकर उनका पप्पू टाइट हो गया और बाहर निकल आया। मोटा नागराज देखकर मेरे मुंह में पानी आ गया और मैं रुक न पाई। मैंने सीधा मुंह में ले लिया और चूसने लगी। धीरे धीरे अंकल ने मेरी ब्रा का खोल दिया। फिर क्या था, मेरी पिंकी की मालिश जमकर हुई। थर्टी मिनट्स तक मालिश चलती रही और मैं बिल्कुल टूट चुकी थी। सारा बदन दर्द कर रहा था। गोद में उठाकर खूब खिलाया और आखिर में पानी को मेरी मुंह में डाल दिया। मेरी जिंदगी में ये सब कुछ पहले कभी नहीं हुआ था। मैं एकदम दीवानी हो गई। आज तक उनकी वो मसाज बड़ी याद आती है। ऐसी ही मजेदार kahaniyan सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। अगर आपके पास भी कोई कहानी है तो आप हमें भेज सकते हैं, उस पे
वीडियो बन जाएगा। धन्यवाद।